गुलपरगाम में भी गनेश उत्सव की धूम देखी जा रही है श्रदालू अपने घरों में बिठाने के लिए पूरी श्रदा और भक्ती के साथ गनेश की मूर्तियां खरीद रहे हैं मुलके दिगर इलाखों की तरह गुलपरगा में भी पूरी श्रदा और भक्ती के साथ गनेश उत्सव मनाने की तैयारियां की जा रही हैं जगा जगा मंडब बनाए जा रहे हैं जहां गनेश की दिवखामत मूर्तियां बिठाई जाएंगी वहीं गनेश की छोटी-छोटी मूर्तियों की भी जबर्दस मांग देखी जा रही है श्रदालू अपने अपने घरों और दुकानों में गनेश की मूर्तियां बिठाने की तैयारियों में लगे हुए हैं गुलपरगा के कई इलाखों में गनेश की मूर्तियों की दुकाने लगाई गई हैं, जिस पर कई भक्त नजर आ रहे हैं. सुरेच चंदर जनी जबस से देवर जनी है, सोब कास्ट में गनेश का, गनेश बोले तो एक एजुकेशन का सम्मध है, ऐसा बोलको लोगां को माइड में हैं, इस वाशते हर कमिटी में हर स्टेंट लेड़ जन्स सोब जनी मिलकू गनेश का पूजा करती, आशिवाद देती, हर भक्त अपनी अपनी शरधा वो भक्ती के मुताबिक गनीश की मूर्तियों को अपने घरों वो दुकानों में रखकर विसरजन करते हैं, कि दिन बिटाते हैं, हम बिटाते हैं खली पास दिन का, गनपती उत्स वट्स व एक हर साल बनाया जाता है, क्योंकि ये गनेश की मिटाने से घर में सब सुक शांति समरुदी रहे, सब लोगों में अच्छा ये बने और सुक शान्ती सब बढ़ते रहे अच्छा होता रहा है बोलके ये बनाते हैं इसे रखते हैं बुलपरगा के सूपर मार्केट में मूर्तियों की दुकाने सबसे ज्यादा हैं दुकानदार का भी कहना है कि इस बार कारोबार गुजिश्टा के मुखाबले ज्यादा है गनेश की मूर्तियों के साथ-साथ उनकी पूजा में इस्तिमाल होने वाले सामगरी की भी खूब मांग देखी जा रही है फूलों और फलों की जबरदस्त खरीदी की जा रही है एटीवी नियूस के लिए गुलबरगा से आयतुला सरमस्त की रिपोर्ट